इस एपिसोड में हम हाथियों के सामने आने वाली चुनौतियों और उनकी रक्षा के लिए किए जा रहे प्रयासों पर चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना तथा नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आप हमारे आगे आने वाले वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। चलिए अब शुरू करते हैं। हाथियों की विविधतापूर्ण दुनिया। हाथी पृथ्वी पर सबसे बड़े भूमि स्तनधारी विभिन्न आकृतियों और आकारों में आते हैं अपने अद्वितीय अनुकूलन के साथ। हम अपनी यात्रा अफ्रीका के विशाल सवाना में शुरू करेंगे, जहां शानदार सवाना हाथी स्वतंत्र रूप से घूमते हैं। 13 फीट तक ऊंचे और आश्चर्यजनक रूप से 14,000 पाउंड तक वजन वाले ये जायंट्स एकजुट झुंड बनाते हैं और भोजन और पानी की तलाश में घास के मैदानों को पार करते हैं। वन हाथियों का रहस्य। मध्य और पश्चिमी अफ्रीका के घने जंगलों में घूमते हुए हमारा सामना एक अलग प्रजाति से होता है, मायावी वन हाथियों से। अपने सवाना समकक्षों की तुलना में छोटे, लगभग 11 फीट की ऊंचाई तक पहुंचने वाले और 10,000 पाउंड तक वजन वाले इन हाथियों ने छाया में जीवन को अनुकूलित कर लिया है। उनके बड़े कान गर्म, आर्द्र जंगलों में गर्मी को खत्म करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिससे वे जीवित रहने के ट्रू मास्टर्स बन जाते हैं। एशियाई हाथी। महाद्वीपों को पार करते हुए हम खुद को भारत, श्रीलंका और दक्षिण पूर्व एशिया की आकर्षक भूमि में पाते हैं, जहां सुंदर एशियाई हाथी घूमते हैं। 10 फीट तक लंबे और लगभग 6000 पाउंड वजन वाले ये सामाजिक प्राणी एक बुद्धिमान हथिनी के नेतृत्व में एकजुट झुंड में रहते हैं। उनकी एकल सूंड भोजन से लेकर संचार और यहां तक कि भावनात्मक अभिव्यक्ति तक एक बहुमुखी उपकरण के रूप में कार्य करती है।
मंडराते खतरे, अस्तित्व की लड़ाई। जैसे ही हम इन शानदार प्राणियों की भव्यता की प्रशंसा करते हैं, हमें उन कठोर वास्तविकताओं का भी सामना करना चाहिए जिनका वे सामना करते हैं। हाथी दांत की मांग से प्रेरित अवैध शिकार उनके अस्तित्व के लिए एक आसन्न खतरा पैदा करता है। हर साल 1 लाख से अधिक हाथी इस अवैध व्यापार का शिकार बनते हैं, जिससे वे विलुप्त होने के कगार पर पहुंच जाते हैं। इसके अलावा वनों की कटाई, कृषि और खनन के कारण आवास की हानि उनके पारंपरिक प्रवासी मार्गों और आवश्यक संसाधनों तक पहुंच को बाधित करती है, जिससे वे असुरक्षित हो जाते हैं और जीवित रहने के लिए संघर्ष करते हैं। आशा की एक किरण, संरक्षण प्रयास। लेकिन अंधेरे के बीच आशा की एक किरण चमकती है। इन सौम्य दिग्गजों की सुरक्षा के लिए कई समर्पित व्यक्ति और संगठन अथक प्रयास कर रहे हैं। अवैध शिकार विरोधी गश्त से लेकर समुदाय आधारित संरक्षण पहल तक, हम हाथियों की सुरक्षा और उनके आवासों को संरक्षित करने के लिए किए जा रहे अविश्वसनीय प्रयासों के गवाह हैं। हाथियों की कहानी अभी खत्म नहीं हुई है और उनके अस्तित्व को सुनिश्चित करने में हम सभी को भूमिका निभानी है। प्रतिष्ठित संरक्षण संगठनों का समर्थन करके, जागरूकता बढ़ाकर और हाथी दांत की हमारी मांग को कम करके हम इन राजसी प्राणियों के उज्जवल भविष्य में योगदान कर सकते हैं। आइए साथ मिलकर जंगल के संरक्षक के रूप में खड़े हों और सह अस्तित्व की यात्रा पर निकलें, जहां हाथी फलते फूलते रह सकें और आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित कर सकें। आपको इनमें से कौन सा तथ्य इंटरेस्टिंग लगा, या फिर हाथियों के बारे में कहने के लिए आपके पास कुछ है, तो हमें कमेंट्स में बताएं। हाथियों की दुनिया के इस मनोरम साहसिक कार्य में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। यदि आप भी हमारी तरह इन आकर्षक प्राणियों से मोहित हो गए हैं, तो सब्सक्राइब बटन दबाना और नोटिफिकेशंस चालू करना न भूलें, ताकि आप हमारे साथ प्रकृति के और अधिक आश्चर्यों का पता लगाने का कोई मौका न चूकें।
और हमेशा की तरह बेझिझक इस विस्मयकारी यात्रा को अपने दोस्तों और साथी प्रकृति प्रेमियों के साथ साझा करें। आइए मिलकर प्राकृतिक दुनिया के रहस्यों को उजागर करना जारी रखें और हमारे चारों ओर मौजूद सुंदरता और विविधता को अपनाएं। अधिक दिलचस्प वृत्तचित्रों और मनोरम सामग्री के लिए हमारे चैनल की सदस्यता लेना सुनिश्चित करें, जो दिलचस्प तथ्यों और ज्ञान के लिए आपका पसंदीदा स्रोत है। ऐसी दिलचस्प चीजों के बारे में और जानने के लिए हमारी वेबसाइट पर जाना न भूलें। अगली बार तक जिज्ञासु बने रहें, जंगली बने रहें और प्रकृति के चमत्कारों को हम सभी को प्रेरित करते रहने दें।